सूर्य ग्रहण है वो मेष राशि, सिंह राशि, बाद में कन्या और मकर राशि, ये जो चार राशि है उसके लिए काफ़ी शुभदायक होने वाला है। दूसरी बात, ये तो हम शुभ की बात कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे राशि के ऊपर इसकी अशुभ भी प्रभाव होने वाला है। तो अशुभ राशि हम देखने जावे तो मिथुन, कर्क, वृश्चिक और मीन, मिथुन, कर्क, वृश्चिक और मीन, ये जो चार राशि है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा नेगेटिव, नकारात्मक उसकी इफेक्ट होने वाली है। अभी बाकी रहेगी चार राशि, उसके अंदर थोड़े बहुत अच्छे भी हो सकता है, थोड़ा बहुत बुरा भी हो सकता है। वो चार राशि है वृषभ, तुला, धनु और कुंभ। ये चार राशि के अंदर करीबन करीबन कुछ अच्छा दिखेगा तो कभी कभी कुछ नेगेटिव भी फल उनको मिलने वाला है। ये एक बहुत जनरल बात है, क्योंकि ये जो सूर्य ग्रहण है ना, वो मिथुन राशि में मृगशीर्ष नक्षत्र में होने वाला है। तो जिसका मृगशीर्ष नक्षत्र है उसके लिए भी ये काफ़ी परेशान वाली बात हो सकती है, क्योंकि हम राशि देखते हैं, राशि के अंदर नक्षत्र होते हैं, और ये सब जो प्रिडिक्शन है सूर्य ग्रहण का वो बहुत ही जनरल है, क्योंकि जो भी जातक है सबसे पहले हम उसकी कुंडली में उसकी महादशा क्या होती है, विश्वंतरी महादशा क्या होती है, उसकी अंतर्दशा क्या होती है, उसकी प्रत्यंतर दशा क्या होती है और उसके अंदर सूक्ष्म दशा क्या होती है, वो हम सब पहले हम ज्योतिष पहले देखते हैं, बाद में हम गोचर देखते हैं। तो ये सिर्फ सूर्य ग्रहण एक गोचर है, तो गोचर के हिसाब से सिर्फ जनरलाइज प्रिडिक्शन देना इतना मतलब सही नहीं रहेगा मेरे हिसाब से। इसलिए मैंने ये एक कॉमन बता दिया आपको कि भाई मेष, सिंह, कन्या और मकर के लिए अच्छा शुभ फल मिलने वाला है, बाकी के लिए करीबन करीबन थोड़ा बहुत अशुभ, थोड़ा बहुत शुभ मिलने वाला है। तो पहले हर जातक को अपनी कुंडली देखनी पड़े कि भाई हमारे लिए टाइम कहाँ से कहाँ तक खराब है। अगर आपका टाइम अच्छा चल रहा है तो चाहे दुनिया में कुछ भी हो जाए आपको कुछ नहीं होने वाला है। लेकिन अगर आपका टाइम ख़राब चल रहा है और यह यहाँ का गोचर भी ख़राब है, तो अगर आप दोनों देखेंगे तो आपको मतलब पूरा नेगेटिव फल मिलने की आपकी कुंडली के हिसाब से ये शक्यता है। और आपकी कुंडली में अगर सही टाइम चल रहा है, शुभ टाइम चल रहा है, तो आपको कुछ फिक्र करने की बात ही नहीं है।